नमस्कार, next9life देख रही हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे आज के इस खास वीडियो में। आज के इस वीडियो में एक बार फिर से बात करेंगे टीवी एक्ट्रेस तुनिशा शर्मा के केस की। बता दें कि तुनिशा शर्मा के केस में जहां एक ओर यहां पर तुनिशा और शीजान खान दोनों के लिए उनके फैंस इंसाफ की मांग कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर देखने को मिला कि तुनिशा के निधन के बाद दोनों का शो यानी कि अलीबाबा, इससे भी काफी ज्यादा नुकसान हुआ, जहां, अ, काफी वक्त के लिए शूटिंग को रोकना पड़ा और फिर शीजान खान को रिप्लेस करने के बाद तो फैंस का गुस्सा साफ तौर पर इस शो को लेकर के बरसता हुआ दिखाई दिया। सोशल मीडिया पर इस शो को बायकॉट करने की भी मांग की जाने लगी और अब इस बीच शीजान खान को रिप्लेस करने वाले एक्टर अभिषेक निगम ने अपना बड़ा रिएक्शन दिया है शीजान को रिप्लेस करने के लिए। जो है आपको बता दें कि, अ, अभिषेक निगम से पहले शयंतनी घोष भी इस मुद्दे पर अपना रिएक्शन दे चुकी है और कहीं ना कहीं जो शयंतनी घोष कहती हुई नजर आई वैसा ही कुछ रिएक्शन अभिषेक निगम का भी देखने को मिला। आपको बता दें कि शीजान के रिप्लेसमेंट पर अभिषेक निगम कहते हैं कि जब भी कोई शो शुरू होता है, किसी भी शो की शुरुआत होती है, तो उस शो से कई लोग जुड़े होते हैं, कई लोगों के घर जुड़े होते हैं, साथ ही फैंस के इमोशंस भी जुड़े होते हैं। ये रोल मुझे ऑफर होना बहुत ही रेगुलर था, लेकिन हाँ, इस, इस रोल को, अ, प्ले करना मेरे लिए एक बहुत ही बड़ा चैलेंज था, क्योंकि पहले से ही शीजान खान को लोग अलीबाबा के तौर पर बहुत प्यार देते हुए नजर आ रहे थे। ऐसे में मेरे लिए ये च-, रोल और ज़्यादा चैलेंजिंग इसलिए हो जाता है कि मुझे शीजान से ज़्यादा मेहनत इस रोल के लिए करनी थी और मैं अपनी पूरी कोशिश भी कर रहा हूँ। हालांकि शुरुआत में फैंस ने मुझे शीजान की जगह एक्सेप्ट करने में, अ, काफ़ी वक्त लगाया, लेकिन अब जिस तरह से फैंस मेरी एक्टिंग को लगातार अप्रिशिएट कर रहे हैं, ये देखकर बहुत अच्छा लग रहा है कि जब आप अच्छा काम करते हैं तो फैंस भी ये चीज़ समझते हैं। हालांकि अभी भी लोग सेट पर जो लोग हैं वो शीजान और तुनिशा को बहुत ज़्यादा मिस करते हैं, लेकिन कोई भी हादसा किसी शो को बंद करने के लिए जो रीज़न है वो नहीं होना चाहिए, क्योंकि श-, जो कहते हैं ना कि the show must go on, इस तरीके से अभिषेक यहाँ पर एक बार फिर से अपना जो रिएक्शन देते हुए नजर आए और यहाँ पर फैंस भी उनकी इस बात से काफ़ी ज़्यादा एग्री कर रहे हैं। और ऐसे में अब ये शो एक बार फिर से शुरू हो चुका है और फैंस अभिषेक निगम की एक्टिंग को भी काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। हालांकि अभी भी फैंस चाहते हैं कि शीजान खान को एक बार फिर से इस शो में लाया जाए, लेकिन फिलहाल के लिए वो अभी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि शीजान खान अभी भी न्यायिक हिरासत में है। फिलहाल के लिए इस खास खबर पर इतना ही। बाकी ऐसी ही तमाम अपडेट से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।